Hello guys, welcome to my channel. My name is Komal Purohit और आज मैं लेके आई हूँ बहुत ही इंटरेस्टिंग सा वीडियो जिसे अगर आप अपने डेली रूटीन में फॉलो करेंगे तो उससे बहुत अच्छे results देखने को मिलेंगे। सो फ्रेंड्स, ये वाला अगर facial massage आप अपने डेली रूटीन में फॉलो करेंगे तो उससे आपकी स्किन जो है वो डे बाय डे ग्लो करेगी। अगर आपके फेस पे बहुत ज़्यादा रिंकल्स है, बहुत ज़्यादा सैगी स्किन है तो काफ़ी हद तक उसमें भी इम्प्रूवमेंट आएगा, स्किन थोड़ी टाइट हो जाएगी और फेस का फैट लॉस भी होगा और काफ़ी हद तक आप देखोगे आपकी स्किन है ना यंग दिखने लगेगी। सो येस, बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट्स है इस facial massage के। तो हम चलते हैं वीडियो की तरफ। यहाँ पे मैं ना पहले कोकोनट ऑयल ले रही हूँ। ये एक्स्ट्रा वर्जिन कोकोनट ऑयल है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप बादाम का तेल ले सकते हैं, विटामिन ई की कैप्सूल ले सकते हैं, या फिर इन सब में से कोई भी प्रोडक्ट आपके पास नहीं है तो आप ओनली अपना मॉइस्चराइज़र भी ले सकते हैं इस facial massage को करने के लिए। ये अगर facial massage exercise अगर आप रात के आ, मतलब रूटीन में फॉलो करेंगे, अपने skincare routine के बाद में अगर पाँच से दस मिनट इस facial massage को दे देंगे तो बहुत अच्छे results देखने को मिलेंगे। सो गाइस, चलते हैं हमारी फर्स्ट exercise की तरफ जो कि होने वाली है चिक्स के लिए। अगर आपकी चिक्स बहुत ज़्यादा दबे हुए हैं, इस तरह से बिल्कुल भी लिफ्टेड नहीं है, बिल्कुल भी खिले खिले नहीं है, तो ये exercise उसके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल रहने वाली है। आपको क्या करना है, इस तरह से अपने हाथों में ये मुट्ठी बना देनी है, अंगूठे बाहर की तरफ रखने हैं और दोनों हाथों को इस तरह से कानों की तरफ ऊपर की ओर लेके जाना है। आपको थोड़ा सा प्रेशर लगाते हुए massage करना है। ये वाली exercise आपको पाँच से दस बार करना है और आप जब डे बाय डे इसे फॉलो करेंगे तो आपको बहुत अच्छे results देखने को मिलेंगे। आपके जो चिक्स है वो थोड़े खिले खिले दिखने लगेंगे, ऊपर की तरफ लिफ्टेड रहेंगे। अभी करेंगे सेकंड exercise जो कि आइज़ के लिए होने वाली है। अगर आपके आइज़ के ऊपर बहुत सारे रिंकल्स है और बिल्कुल भी आपकी आइज़ ब्राइट नहीं दिखती है, लिफ्टेड नहीं दिखती है, तो ये exercise से बहुत ज़्यादा उसमें फ़र्क दिखेगा। दोनों तरफ आपको पाँच से दस बार करना है, इस तरह से हल्के हाथों से massage करना है। अब हम थर्ड exercise करेंगे जो कि होने वाली है जॉ लाइन के लिए। अगर आपके जॉ लाइन पे बहुत ज़्यादा फैट है, जॉ लाइन बिल्कुल भी शेप में नहीं है, तो ये exercise उसके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल रहेगी। इस तरह से आपको मुट्ठी बंद करना है, अंगूठे इस तरह से बाहर निकालना है और थोड़ा सा प्रेशर लगाते हुए कानों की तरफ लेके जाना है। गाइस, इस exercise से भी आपका जो जॉ लाइन है वो पूरा शेप में आ जाएगा। अगर वहाँ पे कोई एक्स्ट्रा फैट जमा हुआ है तो काफ़ी हद तक वो भी है ना लॉस हो जाएगा। तो ये exercise भी बहुत ज़्यादा बेनिफिट करती है। इसे भी आपको पाँच से दस बार करना है इस तरह से।
फ्रेंड्स, कोई भी एक्सरसाइज आपको एक दिन में results नहीं देंगे, इस चीज़ का आपको ध्यान देना है। डेली बेसिस पे आपको करना पड़ेगा। अभी हम करेंगे हमारी फोर्थ एक्सरसाइज। यहाँ पे हमारी पड़ती है लाफ लाइन। यहाँ पे भी बहुत सारे रिंकल्स हो जाते हैं, तो ये एक्सरसाइज उसके लिए काफ़ी यूज़फुल रहेगी। इस तरह से मैं एक हाथ को मेरे फेस पे रखूँगी और दूसरे हाथ की दो फिंगर्स लेते हुए ऐसे ऊपर की तरफ प्रेशर लगाते हुए लेके जाना है और मसाज करना है। अब करेंगे हम हमारी फिफ्थ एक्सरसाइज। अगर आपके बहुत ज़्यादा डार्क सर्कल है, पफी आइज़ की प्रॉब्लम है, तो ये एक्सरसाइज बहुत ज़्यादा यूज़फुल रहने वाली है। आपको क्या करना है, दो फिंगर्स आपके हाथों की यूज़ में लेनी है इस तरह से और दोनों फिंगर्स को ऐसे ऊपर की तरफ लेके जाना है और थोड़ा सा आपको प्रेशर लगाते हुए मसाज करना है। इससे आपकी पफी आइज़ की प्रॉब्लम भी काफ़ी हद तक कम हो जाएगी। आइज़ के नीचे अगर रिंकल्स है तो वो भी काफ़ी हद तक रिमूव हो जाएंगे। अब हम करेंगे हमारी नेक्स्ट एक्सरसाइज। अगर आपके नेक एरिया पे बहुत ज़्यादा फैट है, अगर आपकी डबल चिन की प्रॉब्लम है, तो ये एक्सरसाइज उसके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है। इस तरह से पाँच से दस बार इस एक्सरसाइज को आपको करना है और आपको बहुत अच्छे results देखने को मिलेंगे। अब करेंगे नेक्स्ट एक्सरसाइज, जिसमें आपको अपने मुंह के अंदर हवा भरनी है इस तरह से और पांच बार आपको गिनना है धीरे धीरे। इस तरह से आपको दो से तीन बार या तीन से चार बार इस एक्सरसाइज को करना है। अगर आपके फेस एरिया पे गाल के आसपास एक्स्ट्रा फैट जमा हुआ है, गाल की स्किन बहुत ज़्यादा लूज़ है, तो इस एक्सरसाइज से काफ़ी हद तक टाइट हो जाएगी। सो गाइज, अभी हम करेंगे हमारी लास्ट एक्सरसाइज। इस एक्सरसाइज में मैं एक हाथ अपने फेस पे रखूँगी और दूसरे हाथ की फोर फिंगर्स इस तरह से प्रेशर लगाते हुए ऊपर की तरफ लेके जाऊँगी। ये एक्सरसाइज दोनों तरफ आपको पांच बार करना है। इससे आपके सेगी स्किन की प्रॉब्लम दूर हो जाएगी, रिंकल फ्री हो जाएगी और जो ब्लड सर्कुलेशन है वो भी बहुत अच्छे से होगा। सो गाइज़, ये जो एक्सरसाइज है इन्हें आपको अपने डेली रूटीन में फॉलो करना पड़ेगा, तभी आपको गुड results मिलेंगे। सो I hope ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहा होगा। अगर रहा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक एंड शेयर कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.